नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक बहुत ही बड़ा बॉल बल्क डील हुई है, लगभग सत्रह हजार चार सौ इक्यानवे करोड़ का बल्क डील हुआ है और इसके वजह से स्टॉक लगभग छः छः परसेंट चढ़ा है। इतने बड़े बल्क डील के वजह से, ब्लॉक डील के वजह से ये लगभग स्टॉक छः परसेंट की तेज़ी में आपको देखने को मिल रहा है। चलिए कौन सा स्टॉक है वो मैं आपको स्टॉक के बारे में आपको बता रहा हूँ मैं। देखिए कंपनी का नाम है आईटीसी, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त इस स्टॉक में यहाँ पे देखिए मैं आपको बता दूँ कि इस स्टॉक में इतनी भयंकर न्यूज़ थी कि जो कि एफएमसीजी की कंपनी है, एफएमसीजी की कंपनी में इतना ज़बरदस्त तेज़ी आपको लगभग छः से सात परसेंट के आसपास उछाल देखने को मिली। और बल्क डील जो हुई उसके वजह बल्क डील जो हुई वो लगभग चार सौ रुपये के आसपास के हिसाब से हुई है, चार सौ रुपये के हिसाब से। और देखिए जो इनकी आईटीसी की जो हिस्सेदारी थी वो लगभग उनतीस परसेंट के आसपास थी, उसमें से लगभग साढ़े तीन परसेंट ब्लॉक डील हुई और उसमें से इनकी जो हिस्सेदारी बढ़ी आईसी आईटीसी की वो लगभग 25.5 परसेंट हो गई है, ठीक है। और आप समझ लीजिए 3.5 परसेंट की जो हिस्सेदारी थी उसने बेची तो लगभग सत्रह हज़ार चार सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का यहाँ पे इन उसके वजह से यहाँ पे अमाउंट जुटा है, जो कि बहुत ही बड़ा एक हिस्सेदारी समझ लीजिए आपको एक माना जाता है। देखिए जो एक्सपर्ट की राय है वो बोल रहे हैं कि इसका जो टारगेट है वो लगभग चार सौ अस्सी रुपये के आसपास जाने वाला है। तो आपके ये नज़र में होना चाहिए कि इस स्टॉक में हम अभी क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं। अगर आपको ये स्टॉक अच्छा लगता है, आपको ऐसा लगता है कि ठीक है आईटीसी अच्छा खासा डिविडेंड भी देती है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। आई आईटीसी का जो डिविडेंड है वो लगभग आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा three point six eight percent का सालाना इसका डिविडेंड है, ठीक है ना, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन माना जाता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम इवेंट की बात करें तो आप इवेंट पे आप देख लीजिए कि किस तरीके से इसने डिविडेंड दिया है, छः रुपये पच्चीस पैसे 2024 में फरवरी में ही, और 2023 में इसने कितना डिविडेंड दिया है आप यहाँ पे देख सकते हैं, दो रुपये पचहत्तर पैसे।
मई में, छः रुपये पचहत्तर पैसे मई में, छः रुपये पंद्रह फरवरी को, ठीक है। तो ये अच्छा है कि ये डिविडेंड एक अच्छा डिविडेंड देता है और प्रॉफिट आपको एक अच्छा यहाँ पे होगा। और ये स्टॉक भी लार्ज कैप स्टॉक है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। देखिए उतना ज़्यादा तो कुछ खास रिटर्न नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि लगभग 500 का हाई बनाया, उसके बाद इस स्टॉक में करेक्शन हुआ, अभी लगभग चार सौ उन्नीस रुपये के आसपास भाव चल रहा है। तो ये चीज़ें आपको देखनी चाहिए। एक बेहतरीन स्टॉक है, अगर आपको एक अच्छा करेक्शन में मिले तो मैं तो बोलता हूँ भाई ये स्टॉक बहुत ही बेहतरीन है, आपको ले लेना चाहिए, ठीक है। लगभग दो ढाई सौ तीन सौ के आसपास ये स्टॉक मिले तो आपको बिना सोचे हुए ये स्टॉक ले लेना चाहिए। धन्यवाद।